नमस्कार स्टूडेंट्स, Employability Skills second year के स्टूडेंट्स के लिए दो वर्षी ITI course जैसे की फिटर इलेक्रिशन जैसा पिए आपको पता है कि आने वाले CBT परिक्षाओं में Employability Skills के उपर भी कुछ प्रशने पुछे जा सकते हैं तो इस Employability Skills के अंतरगत Entrepreneurship Skills का पहला वीडियो आप देख चुके हैं यह Entrepreneurship Skills पे आधारित Questions का दूसरा वीडियो है जिसमें हम 10 Questions को कवर करेंगे आपको हम पहले भी बता चुके हैं कि हम इस Explanation वीडियो को बनाने के लिए हमने iti50.com जो कि आप नाम हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं इस वेबसाइट का यूज कर रहे हैं इस वेबसाइट ने बड़ी मेहनत की है हर प्रकार के Questions जो पूछे जा सकते हैं Employability Skills के अंतरगत उनको तयार करने में तो इन्हें Due Credit देना आवशक है Entrepreneurship Skills के अंतरगत जो second set of 10 questions है उस पर हम जाते हैं यह पहले 10 questions थे जो हम पहले कर चुके हैं पहले वीडियो में अब हम अगले 10 प्रश्णों के उपर जा रहे हैं और उनको हल करने का प्रयास करेंगे आपके साथ पहला question one important rule to network effectively is network क्या होता है जब कोई entrepreneur अपना स्वेम का कार शुरू करता है कोई business शुरू करता है या कोई product बनाना शुरू करता है तो उसके लिए network स्थापित करना बहुत आवश्यक है network स्थापित करने से अर्थ है कि अपने customers के बीच में network अपने suppliers के बीच का network अपने business से सम्मंदित अन्य लोगों से network और अन्य businesses से भी network इसको networking कहते हैं तो एक ऐसा important rule जो effective या अच्छे network के लिए अवश्यक हो इस प्रश्ण का अर्थ ये है तो हम चारों choices को पढ़ेंगे और समझेंगे कि सही उत्तर क्या होना चाहिए Talk to same people एक ही वेक्ति से बात करते रहना B. Keep in touch with your contacts अपने contacts से निरंतर संपर्क में रहना C. Focus on selling your product केवल अपने प्रड़क को बेचने पर focus रखना D. Identify your competitors अपने प्रतिद्वंदियों को चिन्हित करना identify your competitors तो ये चारों को पढ़ने के बाद ये समझ में आता है कि इसका सही उत्तर भी होना चाहिए Keep in touch with your contacts अपने संपर्क वाले व्यक्तियों से निरंतर संपर्क में रहना अपने contacts से निरंतर संपर्क में रहना नमबर टू, question नमबर टू, networking is networking क्या होता है इस पर भी चारों choices को पढ़ते हम पहला A, making new enemies नए दुश्मन बनाना, enemies मतलब दुश्मन making new enemies, नए दुश्मन बनाना गलत ये सही answer नहीं हो सकता B, identifying your competition अपने प्रतिद्वंदियों को identify करना, चिन्नित करना ये भी networking नहीं होता, गलत है ये भी C, making connections with other businesses and customers connections स्थापित करना, संपर्क स्थापित करना अन्य businesses से और अपने ग्रहकों से customers मतलब ग्रहक तो मेरे हिसाब से networking बिल्कुल ये ही होता है कि संपर्क स्थापित करना दुसरे businesses से और अपने ग्रहकों से तो उत्तर सी होना चाहिए, फिर भी हम D पढ़ेंगे, अगली चोईस पढ़ेंगे joining a social network social network क्या होता है बहुत सारी social networking sites के बारे में आपने सुना होगा जैसे की facebook, instagram, whatsapp ये सब social networks हैं तो इन्हें join करना नहीं, networking इसको नहीं कहते networking कहते हैं, C जो दिखा है next, a tagline is, tagline क्या होता है tagline क्या होता है तो tagline को मैं समझा देता हूँ tagline क्या होता है देखिए, जब भी आप कोई विग्यापन देखते हैं तो जब आप TV पे कोई विग्यापन देखते हैं तो आप कई बार देखते होंगे कि एक punchline, एक line जो निरंतर वो कंपनी हर विज्यापन में जरूर जोड़ती है जो उसके प्रड़क को चंद वर्ड्स में समझा देता है जैसे उधारण के लिए अगर मैं आपको कंपनी का नाम ना बताऊं और केवल एक चार शब्द बोलूं तो आप तुरंत उस कंपनी को पहचान जैसे देटेस्ट ओफ इंडिया केवल मैंने देटेस्ट ओफ इंडिया बोला तुरंत आपके दिमाग में आजाएगा अमूल। अमूल the taste of India या आपने उनके हर विज्ञापन में देखा होगा इस इन चार शब्दों को इस sentence को कहते हैं tagline तो हर company प्रयास करती है अपना एक ऐसा ही tagline तयार करना जिससे वो ग्रहकों के दिमाग में बार बार आए जब भी वो tagline सुने तो उन्हें उस company की याद आ जाए तो tagline जैसे मैंने बताया अमूल का tagline है the taste of India सिमिदरली अगर मैं आपको केवल दो शब्द बोलू सबसे तेज तो आपके दिमाग में तुरंट बात आएगी आज तक आज तक news channel का जो tagline है वो है सबसे तेज इसके लवा अगर मैं आपको यह चार शब्द बोलू सपनों की अपनी दुकान तो तुरंट आपके दिमाग में आएगा amazon तो amazon इंडिया का जो tagline है वो है सपनों की अपनी दुकान इसी प्रकार अगर मैं दो शब्द कहूं हमारा ब जाज automobiles तो इस प्रकार से इसको कहते हैं tagline तो अब tagline क्या होता है तीसरा question है इसको देख लेते हैं a plastic bag you attach to your product गलत be a meme making fun of your business tagline कभी भी अपने business का मजाक नहीं उड़ाता गलत see a description of your business आपके business को describe करने वाला वाक्य है मेरे ख्याल से बिलकुल सही है c तो 3 का c answer होना चाहिए फिर भी हम d पढ़ेंगे a joke कोई मजाक नहीं गलत है वो भी तो a tagline is a description of your business ऐसा वाक्य जो आपके business को के बारे में संक्षित में बता दे next चौथे question पर आ जाते हैं if you want to give people relevant information about you and your business in an easy way you will अगर इस question को समझ लेते हैं पहले अगर आप लोगों को अपने business के बारे में और अपने बारे में information देना चाहते हैं तो उसका सबसे आसान तरीगा क्या होगा इसके चारों choices को पढ़ते हैं फिर समझते हैं सही answer क्या होना चाहिए पहला A. write it on a piece of paper and give it to them A. कागस के टुकड़े पे लिख कर उन्हें दे दे B. verbally tell them when they ask जब वो पूछें तो उन्हें मौकिक रूप में बताएं C. ask them to search on websites उनको बोलें अगर उन्हें पूछें कि आपके business के बारे में बताएं तो उनको बोलें कि हमारी website में जाके देख लीजए और D. give them your business card जो business card, जो visiting card होता है अपना business card उन्हें दें तो अब चारों options को पढ़ने के बाद हमें समझ में आता है कि इसका सही उत्तर D होना चाहिए कि जब कोई व्यक्ति आपसे या आपके बारे में या आपके business के बारे में पूछें तो आपको अपना business card देना ही सबसे easy method है क्राफ्ट के business के रिए एक Instagram में page open किया शी used dash marketing strategy इस fill in the blanks को हमको भरना है उस अनीता ने क्या marketing strategy को use किया तो dash की जगा में हम चारों choices को एक बार डालते जाएंगे और समझेंगे कि कौन सा सही fit बैठता है इस fill in the blank में तो a online marketing b tagline c poster d networking networking मैंने आपको समझाया कि आपस में लोगों से निरंतर जुडाव रखना poster marketing strategy गलत tagline मैंने बता दिया tagline तो आपके business के बारे में एक sentence को कहते है online marketing and she used online marketing strategy जब अनीता ने instagram page खुला अपने business के लिए तो मतलब उन्होंने online marketing strategy को अपनाया तो a इसका सही उत्तर होगा next छटवा question human resources are human resource क्या होता है किसी भी business में human resource होता है जो आपके साथ काम करने वाले लोग हैं उनको human resource कहते हैं तो चारों choices पढ़ लेते हैं your neighbors आपके पडो c गलत b your staff employees and other helpers आपका staff आपके employees और आपके अन्य helpers मेरे ख्याल से b सही उत्तर होगा इसका फिर भी हम अगले दो choice भी पढ़ेंगे your customers आपके customer human resource नहीं होते d गलत है यह c भी गलत है d your competitors आपके प्रतित हो इंदी नहीं वो भी human resource नहीं कहलाते human resource होंगे आपके staff आपके employees और आपके अन्य helpers next 7th question पर आजाते हैं which one of the following is not a resource इन में से resource क्या नहीं है a raw material b customer database c profit earned और d your bed तो यह चारों में से आखरी जो है d यह human resource नहीं है यह odd choice है जो चारों में से raw material customer database और profit earned यह जरूर resource है आठवा question you are a lifelong learner if दिखे हमेशा व्यक्ति जो है उसको जीवन भर सीखना चाहिए यदि कोई व्यक्ति जीवन भर सीखता रहेगा तो जरूर अपने future में अपने profession में काम्याब रहेगा तो lifelong learner जीवन भर सीखने वाला व्यक्ति वो होगा जो इन चारों choices को हम पढ़ते हैं यू get a PhD आपको PhD की डिगरी मिल जाए तो क्या आफ lifelong learner कहलाएंगे नहीं make a lot of make a lot of ये एक incomplete चीज है तो मेरे खाल से ये नहीं होगा answer इसका c live for a long time जाजा लंबी जिन्दगी जीने वाला वेक्ति lifelong learner कहलाता है नहीं चोथा keep growing and adding to your knowledge आगे बढ़ते रहें और अपनी knowledge को और add करते रहें उसको lifelong learner कहते हैं बिल्कुल सही डी answer इसका सही होना चाहिए keep growing and adding to your knowledge next 9 question पर आ जाते हैं one of the benefit of a lifelong learner is lifelong learner यानि निरंतर सीखने वाले वेक्ति का एक benefit बताएं तो चारों चोथा इसको पढ़नेते हैं हम become a better decision maker एक अच्छा निर्णय लेने वाला decision लेने वाला वेक्ति बन जाता है lifelong learner मेरे ख्याल से बिल्कुल सही है यह यह बिल्कुल सही है बट जब भी आप CBT परिक्षा दें अगर आपको पहला उत्तर सही लगे फिर भी आप बाकी के कुछ उत्तर जरूर पढ़ें choices को जरूर पढ़ें और उनमें से decide करें best कौन सा है be becoming famous lifelong learner का benefit famous होना नहीं गलत है यह making lots of friends यह भी गलत होगा एक lifelong learning से friends बनाने का कोई मेली नहीं है और staying physically fit physically fit रहना learning से physically fit का भी कोई संबन नहीं है तो इसका सही उत्तर ए होगा become a decision maker a better decision maker एक lifelong learner जब जीवन भर सीखता रहेगा तो वो अलग अलग चीजें सीखेगा जिससे कि वो एक अच्छा निर्णे लेने वाला व्यक्ति बन जाए और अंतिम दस्वा प्रश्न when you have confidence in your own abilities and trust in yourself you have अगर आपको confidence है अपनी abilities पर अपनी काबिलियत पर और विश्वास है अपने आप पर तो आप में क्या है इसके चार चोईसेज है open mindedness, खुला दिमाग, proactiveness पहले से आप सतर्क, belief in yourself आत्मविश्वास और d optimism मतलब सकरात्मक सोच इन चारों चोईसेज में से अगर आप में confidence है और आपको अपनी abilities पर विश्वास है तो आपको अपने आप में belief in yourself स्वयम में आत्मविश्वास होगा तो c इसका सही उत्तर हो चाहिए, तो students हमने ये दसो प्रशन आपके साथ हल करते हुए इनको समझाया, ये entrepreneurship skills का second और आखरी वीडियो था, अन्ये topics पे भी वीडियो हमारे YouTube चैनल में मिलेंगे, हमारे YouTube चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें, और जितने भी बच्चे ITI की परिक्षा देने वाले हैं CBT परिक्षा उन तक के लिंक जरूर कहुंचाएं, अब हम इसको समिट करके दिखने थे हैं, कि हमारे दसों प्रशन सही हैं कि कोई गलत है, समिट किया, देखे 10 out of 10 आया, सारे हरे हो गए, answer questions, तो मतलब हमारे सही उत्तर, सभी उत्तर सही थे, thank you.